Hello children, welcome to Ritu ma'am's online class. Dear children, आज हम आपकी क्लास सेकंड की इंग्लिश के टेक्स्ट बुक के लेसन नंबर 11 A Fair का सेकंड पार्ट करेंगे। देखो बच्चों, हमने लास्ट क्लास में लेसन रीड किया था। देखो यहाँ पर जो ये फेयर की पिक्चर दी हुई है, इसको देखा था, इसके बारे में हमने डिस्कशन भी किया था और यहाँ देखो हमने ये इंग्लिश रीडिंग भी की थी और इसकी हिंदी में ट्रांसलेशन भी की थी और क्या कर लिया था, वर्ड मीनिंग्स भी कर लिए थे और ये टिक द करेक्ट स्टेटमेंट्स ये भी एक्सरसाइज का पोर्शन हमने कर लिया था यहाँ तक। तो आज हम इसी से आगे चलेंगे, पेज नंबर 93 से शुरू करेंगे, पेज नंबर 93 से। On page number 93, number 1, name the shops you see in the picture. उन दुकानों के नाम बताओ जो तुम्हें तस्वीर में, जो यहाँ बुक में पिक्चर दी हुई है, तस्वीर दी हुई है, उसमें दिखती हैं। देखो देखो बच्चों, यहाँ पर इस पिक्चर में आपको कौन-कौन सी शॉप्स नज़र आ रही हैं। देखो, ये है टॉयज़ की शॉप और ये है स्वीट्स की, मिठाइयों की शॉप और ये देखो आइसक्रीम की शॉप है, है ना। तो पीछे लिख देंगे। तो देखो बच्चों, मैंने लिख दिया है toy shop, sweets shop, ice cream shop. अब number 2, what will you like to buy in a fair. एक मेले में से आप क्या खरीदना पसंद करेंगे? बताओ क्या खरीदना पसंद करेंगे? टॉयज है ना, खिलौने और बॉल, बैट, कुछ भी हो सकता है, डॉल भी हो सकती है, गुड़िया भी हो सकती है, है ना। जो भी आप खरीदना पसंद करें वो आपको यहाँ लिखना है। तो देखो बच्चों, मैंने लिख दिया है टॉयज, खिलौने, बॉल, गेंद, डोल, गुड़िया। हालांकि गुड़िया भी एक खिलौना ही होता है, आप अलग से लिखना चाहें अलग से लिख सकते हैं ऐसे। स्वीट्स, मिठाइयाँ, आइसक्रीम तो पता ही है आपको। और यहाँ मैंने लिखा है टॉय गन, खिलौने वाली बंदूक। आप टॉयज, ओनली टॉयज भी लिख सकते हैं या अलग से भी लिख सकते हैं टॉय गन। विसल लिखा है सीटी। तो चलिए आगे चलते हैं। आगे आपको क्या करना है, देखो बच्चों, यहाँ पर इस बॉक्स में आपको कुछ वर्ड्स नज़र आ रहे होंगे ना। आपको क्या करना है, ये वर्ड्स आपको इसमें ढूंढने हैं, ग्रिड में ढूंढने हैं ना, सर्च करने हैं और उनको सर्कल करना है, गोल धारा लगाना है। देखो जैसे ये किया हुआ है ना, one has been done for you, एक आपके लिए किया हुआ है। देखो S W E E T sweet, देखो यहाँ स्वीट लिखा है ना, स्वीट को सर्कल कर दिया। अब ढूंढते हैं, देखो फेयर ढूंढते हैं, देखो एफ ढूंढो, F A I R fair, देखो कहाँ पर है, करो यहाँ सर्च, नजर आएगा आपको, अपनी बुक में करना है। देखो मुझे तो मिल गया, इसको सर्कल भी कर दिया रितु मैम ने, आपको भी करना है, पहले आपको खुद से सर्च करना है, ठीक है, वीडियो नहीं देखनी है, वीडियो पॉज करके और अपनी बुक में सर्कल करना है, उसके बाद वीडियो प्ले करके देखना है कि आपने ठीक किया है नहीं किया। वैसे तो आपको पता ही लग जाएगा स्पेलिंग से, है ना। कैमल, देखो कैमल कहाँ है, सर्च करो सी ए एम ई एल, नजर आया आपको कहीं? मुझे तो मिल गया, ये रहा। अब है स्वीट तो हो गया, टॉय, टॉय कहाँ पर है? हेयर इट इज, यहाँ पर है। स्विंग, ये रहा, स्विंग भी मिल गया है। अब है shop, S H O P shop, कहाँ पर है शॉप? देखो एस एच कहाँ है, यह रहा। अब बच गया है stall, S T A double L, कहाँ है स्टॉल? यह रहा। सभी सर्कल हो गए हैं। तो चलो अब नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। देखो बच्चों, सेकेंड एक्टिविटी है, यहाँ क्या करना है आपको, you have to look at the picture, आपको तस्वीर को देखना है and you have to complete the boxes given below, और नीचे जो बॉक्सेस दिए हुए हैं उनको कंप्लीट करना है। देखो क्या करना है, यहाँ पर एनिमल्स के नाम लिखने हैं। देखो फर्स्ट लेटर गिवन है, है ना, तो लिखा हुआ है देयर आर फोर, यहाँ पर हैं चार, चार हैं, क्या है? देखो एच से शुरू है, एच से क्या होता है पहले देख लेते हैं यहाँ पर कौन कौन से एनिमल्स हैं। यहाँ कितने हॉर्सेस हैं? One two three four, four horses. देखो मैंने क्या कहा है, ध्यान दिया आपने? हॉर्सेस, हॉर्स नहीं बोला मैंने, क्योंकि यहाँ एक से ज्यादा हैं इसलिए मैंने हॉर्सेस बोला। अब देखो यहाँ कितने कैमल्स हैं, how many camels are there?
वन टू थ्री, देखो थ्री है ना। अब मैंने क्या बोला? कैमल्स। कैमल नहीं बोला। अगर वन होता है तो कैमल बोलते हैं, वन से ज़्यादा होता है तो कैमल्स बोलते हैं। जैसे मैंने क्या बोला यहाँ? हॉर्सेस बोला, हॉर्स नहीं बोला ना। अब यहाँ देखो, how many dogs are there? Two dogs. मैंने क्या बोला? डॉग्स। अगर वन हो तो डॉग, वन से ज़्यादा हो तो डॉग्स। अब देखो यहाँ क्या कहेंगे बताओ? पिग कहेंगे, पिग्स कहेंगे? Very good, pigs, very good, आपको तो पता लग गया। और ये बताओ, एलिफेंट कहेंगे या एलिफेंट्स कहेंगे? कितने हैं यहाँ पर? How many elephants are there? कितने हाथी हैं यहाँ? एक ही तो है, ओनली वन एलिफेंट है ना, वन एलिफेंट है तो क्या कहेंगे? एलिफेंट ही कहेंगे। अगर यहाँ एक से ज्यादा होता तो क्या कहते? Elephants. Now let's count the cats. मैंने क्या बोला अभी? कैट्स। कैट नहीं बोला ना। अगर वन होती तो कैट बोलते, वन से ज्यादा है तो कैट्स बोलेंगे ना। One two three four five, there are five cats. अब तो आपको समझ में आ गया है ना। अब मैं आपसे पूछती हूँ, tell me what is this? Pen. This is a pen. Now tell me what are these? क्या है ये? पेन्स। देखो वन है तो पेन और वन से ज्यादा है तो पेन्स, है ना। देखो थ्री है तो भी वन से ज्यादा है तो क्या कहेंगे? इन्हें भी पेन्स कहेंगे, ठीक है ना। ऐसे ही स्केच पेन, स्केच पेन्स। इसमें मैंने कौन सी साउंड ऐड कर दी? साउंड एस ऐड कर दिया। साउंड कौन सी होती है? एस लेटर से होती है साउंड। तो चलो अब बॉक्सेस को भी फिल कर लेते हैं। तो यहाँ क्या था? देयर आर फोर, यहाँ पर चार हैं। क्या थे यहाँ चार? फोर क्या है यहाँ पर? हॉर्सेस। देखो H O R S E और क्या लगेगा? एस लगाएंगे, है ना। हॉर्स के साथ एस लगाएंगे, हॉर्सेस, स की साउंड ऐड हो गई ना, horses. Now next one, there are two, यहाँ पर दो हैं। दो क्या थे यहाँ? देखो डी लिखा हुआ है ना, डॉग्स।
तो देखो डी ओ डॉग डॉग के साथ क्या लगा देंगे? एस लगा देंगे, डॉग्स, एक से ज़्यादा है ना। देयर इज वन, यहाँ एक है, क्या है एक? एलिफेंट है, तो लिख देंगे E L E P H A N T, elephant. Next, there are five, यहाँ पांच हैं, क्या है यहाँ पांच? फाइव क्या थे यहाँ? देखो फाइव कैट्स थी ना, और लिखा भी है C, C A T, cat, but एक से ज़्यादा है तो कैट्स। देखो यहाँ एलिफेंट लिखा था, एस नहीं लगाया ना हमने क्योंकि वन था ओनली। अब यहाँ वन से ज़्यादा है ना, फाइव है तो एस लगाया, कैट्स, स साउंड जुड़ गई है, इसमें ऐड हो गई है ना बेटा। अब देखो आगे, नेक्स्ट, देयर आर थ्री, यहाँ थ्री हैं, क्या है यहाँ थ्री? पी, पी से क्या है, क्या थे थ्री यहाँ पर? पिग्स, वेरी गुड। तो क्या लिखेंगे देखो, पी आई जी, पिग, और क्या लग जाएगा? S, very good. Next, there are three, यहाँ तीन है, क्या है तीन? थ्री क्या थे यहाँ? कैमल्स, कैमल नहीं बोलेंगे, कैमल्स बोलेंगे, है ना। तो C A M E L, camel, और क्या लगा देंगे? एस, कैमल्स। तो ये एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो गई है। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। बाकी सभी वीडियोस देखने के लिए, इस लेसन के सभी पार्ट्स और अपने बाकी सब्जेक्ट्स की वीडियोस देखने के लिए आप मेरे channel Educational Vibes with Ritu Malik an Educator पर जाकर देख सकते हैं और ऑनलाइन स्टडी कर सकते हैं। और हाँ बच्चों, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और उसी के साइड में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे और आप ऑनलाइन स्टडी करते रहें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।